पेशी से पहले ही अग्रिम जमानत पाने में सफल रहे कांग्रेस नेता कोर्ट पहुंचे जगदीश टाइटलर। जमानत का बॉन्ड भरकर लौटे कांग्रेस नेता जगदीश टाइटलर शनिवार को बतौर आरोपी राउज एवेन्यू की संबंधित अदालत के सामने हाजिर हुए और जमानत की औपचारिकता पूरी कर लौट गए। उन्हें सीबीआई ने उन्नीस सौ चौरासी के सिख विरोधी दंगों के लगभग 40 साल बाद एक मामले में आरोपी पाया है। मामला पुल बंगश इलाके में तीन सिखों की हत्या का है। अदालत ने सीबीआई की चार्जशीट पर कांग्रेस नेता को बतौर आरोपी 5 अगस्त के लिए समन किया था। वहीं टाइटलर अपनी पेशी से पहले अग्रिम जमानत पाने सिख विरोधी में सफल रहे। दंगों के लगभग टाइटलर सुरक्षा के बीच राउज एवेन्यू कोर्ट पहुंचे और अडिशनल चीफ मेट्रोपॉलिटन मैजिस्ट्रेट विधि एक मामले गुप्ता आनंद के सामने पेश हुए। जहां अदालत ने कहा कि आरोपी को पहले ही एक सेशन जज की कोर्ट से अग्रिम जमानत मिल चुकी है। टाइटलर को चार्जशीट की एक कॉपो मुहैया कराने का निर्देश दिया। आरोपी नेता की पत्नी जेनिफर टाइटलर उनकी जमानतदार बनी। सेशन कोर्ट के जमानती आदेश में लगाई गई शर्तों के साथ जमानत के बॉन्ड हकदार पाया था। मैजिस्ट्रेट कोर्ट के सामने को अदालत ने स्वीकार कर लिया और मामले पेश होने पर गिरफ्तार किए जाने का टाइटलर 40 साल बाद सिख विरोधी दंगों के दौरान पुल बंगश में तीन सिखों की हत्या का है। मामला में अगली सुनवाई के लिए 11 अगस्त का में लाख रुपये के निजी मुचलके और इतनी ही राशि की जमानती पर टाइटलर को राहत दे दी थी। साथ ही शर्तों में सबूतों से छेड़छाड़ नहीं करना और बिना इजाजत देश से बाहर नहीं जाने की हिदायत शामिल है। सेशन कोर्ट ने शुक्रवार को एक है की तारीख तय कर दी। सेशन कोर्ट ने अग्रिम जमानत का डर सेशन जज को वाजिब नजर आया। अदालत ने कहा कि टाइटलर पर जो आरोप उनमें जमानत के आवेदनों पर सुनवाई का अधिकार मैजिस्ट्रेट कोर्ट के पास नहीं है। ऐसे में टाइटलर को पेशी के साथ ही हिरासत में लिया जा सकता था। सुप्रीम कोर्ट के तमाम फैसलों के आधार पर सेशन जज ने कहा कि सीबीआई ने टाइटलर को जांच के दौरान कभी गिरफ्तार नहीं किया। हत्या जैसे बेहद संगीन और गंभीर अपराध के आरोपों के बावजूद जांच एजेंसी ने गिरफ्तारी के कांग्रेस नेता को बतौर आरोपी 5 अगस्त के लिए समन किया था बिना चार्जशीट दाखिल की। इसीलिए टाइटलर को अब महज इस आधार पर सलाखों के पीछे नहीं डाला जा सकता। सेशन जज ने यह भी गौर किया कि टाइटलर के खिलाफ चार्जशीट घटना के 40 साल बाद आई है। दिल्ली पुलिस की शुरुआती चार्जशीट, जिसमें 32 लोग आरोपी थे, उनमें किसी भी गवाह ने टाइटलर के खिलाफ गवाही नहीं दी थी। मौजूदा मामले के पिछली चार्जशीटों पर भी अदालत ने गौर किया, पाया कि दिसंबर 2014 तक न तो दिल्ली पुलिस और न सीबीआई की जांच में आरोपी के खिलाफ कोई ठोस चीज सामने आई। सीबीआई ने तब कभी अपनी चार्जशीट्स में टाइटलर के खिलाफ कार्रवाई की कोई अनुशंसा नहीं की।